तो Jawan scene by scene breakdown का ये लास्ट पार्ट है and of course today will be talking about the climax fight scene. अगर आपने मूवी देखा है तो आपको पता है कि किस पॉइंट पे ये सीन आता है, ऑब्वियसली मूवी के एंड पे, लेकिन कितने सारे पे ऑफ्स एंड कितने सारे कॉल बैक्स है इस सीन में, उन सब के बारे में बात करेंगे। Stay tuned. तो जैसा कि मैंने बोला कि अगर आपने ये मूवी देखी है तो आपको पता है कि इस सीन में क्या होता है, बट फॉर द कॉन्टेक्स्ट जैसा मैं हमेशा करता हूँ कि थोड़ा सा कुछ बोल देता हूँ इस सीन के बारे में। तो बेसिकली सिंपली क्या होता है कि Azad played by S R K is in his last mission. जो ऑब्वियसली जो विलन है काली प्लेड बाय विजय सेतुपति, उनको पसंद नहीं है। तो Kali kidnaps Vikram Rathore also played by S R K who is the father of Azad, और विक्रम राठौर के थ्रू वो आज़ाद को ब्लैकमेल करता है, वो मिशन को रोकने की कोशिश करता है। तो ये सीन यही है। और यहाँ पे क्या है पता है, मूवी में ऐसा दिखाया जाता है कि विक्रम राठौर का ना वो मेमोरी लॉस हो चुका है, so he knows that Azad is his son, but उसको फीलिंग्स नहीं है। ये मूवी में स्पेसिफिकली बताया जाता है और उस सीन का यहाँ पे एक अच्छा पे ऑफ भी होता है। तो सीन शुरू होता है जब काली की एंट्री होती है आज़ाद के जेल में, जहाँ पे वो अपना मिशन को वो कर रहा था, प्रोग्रेस कर रहा था। एंड काली जो विलेन है ना, उसका एक थोड़ा सा सेल्फ अवेयर टाइप का एक नेचर दिखाया गया है, जैसे डेडपुल होता है ना, उस टाइप का एक नेचर दिखाया गया है। Not exactly, he doesn't break the fourth wall, but through dialogues and through action acting वो कुछ ऐसा करता है कि मतलब ऐसा दिखाता है कि काली is aware कि he is being watched by an audience. जैसे ही टॉर्चर्स आज़ाद, तो आज़ाद उसको बोलता है कि uh, तुझे डर दर्द नहीं होता है, तो वो बोलता है होता है होता है करके वो बोलता है
तेरे को दर्द नहीं होता है? आ, आ, होता है।
तुझे होता है?
अभी तेरे को होगा।
बोलता है। So all these things are there and these things makes it interesting. Of course villain है मतलब वीकनेस तो यूज करेगा ही, तो उसको पता है कि आज़ाद को मार के कोई फ़ायदा नहीं। बेसिकली आज़ाद ने काली का कुछ पैसे लेके उसको मतलब उस पैसे को वो यूज़ करना चाहता है, तो काली को अभी वो पैसे वापस चाहिए। तो काली को पता है कि आज़ाद तो बोल, बोलेगा नहीं, तो वो क्या करता है, विक्रम राठौर को नील डाउन कराता है और वो बोलता है कि अगर नहीं बोलेगा तो मैं तेरे बाप को गोली मार दूंगा। And by doing this he does more harm to himself than good. लेकिन इस सीन की खासियत क्या है पता है, जैसे बेसिकली सीन में ये होता है कि <clears throat> वो गोली मारता है लेकिन वो बंदूक मालफंक्शन हो जाता है, गोली नहीं uh, चलती है। और यही एक कॉल बैक है क्योंकि मूवी में शुरू में ऐसा एक चीज़ होता है। But the beauty of this scene is कि देखिए एस आर के क्लोजअप में है विथ मेकअप, ओल्ड मेकअप, फिर इधर आज़ाद भी है एस आर के यंग लुक में, यंगर लुक में। और ये जो कट है मतलब थ्रू आउट इस सीन में ना बहुत सारे कट्स है, कभी कभी आज़ाद को दिखाया जाता है, कभी कभी विक्रम राठौर को, कभी कभी काली को, गन को। और ये जो पूरा कंस्ट्रक्शन ऑफ the scene है, this is editing, pure editing.
क्योंकि एस आर के ने दो मेकअप है, राइट, तो ओल्ड मेकअप में अपने सीन्स उसने दे दिए, अपने शॉट्स, देन यंग मेकअप में उसने अपने शॉट्स दे दिए, बीच में एक्टर्स ने कंटिन्यूटी बोलते हैं, मतलब कि अगर इस एक्टर के साथ ऐसे एक्टिंग किया तो उस एक्टर के साथ भी ऐसे एक्टिंग करेंगे ताकि कैमरा अगर एंगल चेंज भी होगा तो उतना जारिंग नहीं लगेगा। So they maintain the continuity on set. और ये सब कुछ होने के बाद जो एक्चुअल कंस्ट्रक्शन है, जो final writing of the scene है, वो एडिटर ने किया है। This is editing, और आपको ना जारिंग नहीं लगता। और इस सीन में स्पेसिफिकली इस सीन में जो डबल रोल वाला इफेक्ट है ना, उसको बहुत सटली यूज़ किया गया है। जैसे आ, मैंने बोला था ना कि कमीने मूवी में ये सबसे अच्छे से हुआ था, मेरे ओपिनियन में मुझे सबसे अच्छा लगा था कि जब दो कैरेक्टर सामने आते हैं जो जुड़वा हैं, जो सेम ही एक्टर से प्ले हुआ है, बट उनको ना बहुत ऐसे ओवर ड्रामाटाइज करके नहीं दिखाते कि अरे देखो हम लोगों ने वी एफ एक्स किया है दो दो सेम, ऐसा मतलब ऐसा लगता है कि बस सीन में दो बंदे हैं, मतलब ऐसा वाला जो फील आता है एकदम जेनरिक करके दिखाते हैं। तो इस सीन में भी ना दो एस आर के ऐसे ही अपीयर होते हैं, ऐसा लगता है कि ओके ये पापा एस आर के, ये बेटा एस आर के, ऐसा वाला फील आता है। And as a side note, ये जो एक्टर है इनका नाम है Kenny Basumatary, he is an Assamese guy, और उन्होंने मतलब असम में he is a celebrity, he is an actor. उन्होंने आई थिंक शंघाई मूवी में भी थे, बहुत सारे हिंदी मूवीज भी उन्होंने किए हैं छोटे बड़े रोल्स, बट असम में उन्होंने एक मूवी बनाया था local kung fu, it's like a cultural phenomenon in Assam और the best Assamese action movie. तो अगर आपको कभी चांस मिले, I think with subtitle available होगा, कौन से ओटीटी में होगा I am not sure, but अब आप लोग एक बार देखिएगा लोकल कुंग फू, वो मूवी आप लोग देखिएगा, this guy made it and it's an मतलब बहुत अच्छी मूवी है वो। बट एनीवे यहाँ पे उनका रोल रिड्यूस होके उनके पूरे मूवी में सिर्फ यही एक डायलॉग है जहाँ पे वो ऐसे चिल्लाते हैं।
पैसा कहाँ है बाबा?
बट एनीवे काली विक्रम राठौर को मारना चाहता है लेकिन गन काम नहीं करता है। और ये जो क्विक मोन्टाज है, this is actually helping Vikram Rathore regaining his memory. और इस सीन में ना, जैसे कि मैंने बोला editor is the hero obviously, लेकिन जो ये पूरा मोन्टाज है इसमें भी आप देखिए मतलब साउंड इफेक्ट कैसे कैसे क्या किया गया है, and everything builds builds up to Deepika Padukone saying
Vikram.
and all this things helps Vikram Rathore regain his memory. और जैसे ही काली आज़ाद को मारने वाला होता है, and here comes the Masi moment. And then देखिए अभी क्या होता है ना कि इस चीज़ को बोलते हैं क्लैप ट्रैप, जो चीज़ मतलब इंडियन मूवी सबसे अच्छा करती हैं। And Manmohan Desai, he was one director जिनको क्लैप ट्रैप बहुत अच्छे से समझ में आता था। क्लैप ट्रैप बेसिकली स्क्रिप्ट में क्या होता है, जैसे कि अगर आपने बजरंगी भाईजान या फिर कोई भी uh, सलमान खान के मूवीज देखेंगे तो वहाँ पे जब सलमान खान की एंट्री होती है ना तो स्लोमो होके पूरा सीन रुक जाता है, कोई डायलॉग नहीं, कुछ नथिंग इंपॉर्टेंट is happening.
उसको बोलते हैं क्लैप ट्रैप, क्योंकि that is movies way of giving audience the time to cheer, ताकि ऑडियंस चीयर करे थिएटर में और कुछ आपको मिस भी ना हो, अगर आप कोई डायलॉग सुन नहीं सुन पाएंगे वैसा कुछ भी। ये चीज़ इंडियन मूवीज़ में बहुत अच्छे से होता है, क्योंकि इसीलिए देखिएगा जितने भी लोग होते हैं ना, जो लोग बोलते हैं कि अरे मुझे मासी मूवीज़ पसंद नहीं है, ये क्या बकवास बनाते हैं, कुछ भी दिखाते हैं, इतना क्रिंज होता है, ये होता है, I am sure आप जब भी वैसे किसी आदमी से मिलोगे ना, आप उनसे पूछेगा कि तूने मूवी कहाँ देखा है, वो लोग बोलेंगे मैंने लैपटॉप में देखा है। हंड्रेड परसेंट ऐसा हो ही नहीं सकता कि जवान मूवी जिसने थिएटर में देखा है वो ये बात बोले, ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि इन मूवीज़ का ना स्ट्रक्चर ही ऐसा होता है कि देखिए अभी क्या है ना, जब आप इसी सीन को मतलब विक्रम राठौर का मेमोरी गेन हो गया, उसने वो डायलॉग दिया, वो
बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर।
वो आके अपने बेटे को हक करता है, this and that, all this things are very melodramatic. मतलब आप अगर अकेले देखोगे ना तो आपको क्रिंज होगा अकेले में भी, वैसा वाला चीज़ है। लेकिन जब आप थिएटर में देखते हो ना तो क्या होता है, जैसे ही उसने वो रोका, वो जो लोहा वाला जो ताला होता है उसको रोका, उस पॉइंट से लगभग एक डेढ़ मिनट तक ऑडियंस चीयर करेंगी। This is the time where आपके सामने वाला बंदा खड़ा हो जाएगा, आपको स्क्रीन नहीं दिखेगा। So in the script they can't show anything that is significant to the movie, तो इसीलिए ना वो लोग उस पार्ट को स्ट्रेच करते हैं, इसको बोलते हैं क्लैप ट्रैप। और ये एक्सपीरियंस ना आप तभी कर सकते हो जब आप ऐसे मूवीज को थिएटर में देखते हो, विथ ऑडियंस देखते हो, because these movies are made for these type of experiences. और ये मैं इतना एलाबोरेटली क्यों बोल रहा हूँ पता है, क्योंकि जो हॉलीवुड है, हॉलीवुड फिल्म मेकर्स, उनको भी ना क्लैप ट्रैप नहीं समझ में आता था पहले, and it's a fact. Even आप अगर मार्टिन स्कॉर्सेजी, क्विंटिन टेरेंटिनो, इन सब के uh, uh, वो देखोगे ना इंटरव्यू, इवन विल स्मिथ का भी एक इंटरव्यू है, वो लोग बोलते थे कि इंडियन मूवीज़ को अगर एक्सपीरियंस करना है तो theatre is the best place. फिर बाद में उसको ओटीटी ने अभी चेंज किया, वो अलग डिस्कशन है, but what I am saying, अगर आपको याद होगा एवेंजर्स में जब हल्क लोकी को धोता है, ठीक है, that is a massy moment, right, और धोने के इमीडिएट बाद ना हल्क बोलता है प्यूनी गॉड। और ये जो डायलॉग है प्यूनी गॉड, ये मैंने एवेंजर्स I think तीन चार बार देखा था थिएटर में 2012 में, मुझे एक बार भी ये डायलॉग सुनाई नहीं दिया कि वो बोलता क्या है एक्चुअली। और उस टाइम पे थिएटर्स में नीचे सबटाइटल नहीं आते थे, सबटाइटल बाद में आना शुरू हुआ। तो मैंने दो तीन बार देखा कि वो डायलॉग सुनने के लिए वो बोलता क्या है, बट वो सुनाई नहीं देता because uh, उनको उनके स्क्रिप्ट में क्लैप ट्रैप नहीं होता है। They didn't know, मतलब उनको नहीं पता था कि ऑडियंस इतना चीयर करेगी, क्योंकि अगर उनको ये पता होता ना तो वो लोग उस सीन को पॉज करके, मतलब स्लो डाउन करके वो डायलॉग को थोड़ा देर से डालते। अगर आपने स्टैंड अप कॉमेडियंस को देखा है ना, आप लोग देखोगे स्टैंड अप कॉमेडियन एक जोक बोलने के बाद ना वो लोग रुक जाते हैं, they let the audience cheer and then वो अपना जोक को कंटिन्यू करते हैं। सेम चीज़ है मूवीज़ में भी।
अभी इसीलिए आप देखोगे उन्होंने मार्वल मूवीज़ ने कर करके कर करके ये चीज़ सीख लिया। इसीलिए जब आप नो वे होम मूवी को देखोगे ना, तो वहाँ पे जब to, Tobey Maguire and Andrew Garfield की एंट्री होती है मूवी में, तो उस टाइम पे आप देखोगे अगर आप लैपटॉप में वो मूवी देख रहे हो ना ओटीटी में, तो आपको लगेगा कि अरे मूवी अचानक से रुक गया है, मतलब वो ऐसा मास्क उतार के थोड़ी देर सांस लेता है, पॉज लेता है, आपको लगता है क्यों? That is clap trap, क्योंकि वो लैपटॉप में देखोगे तो आपको फील होगा, लेकिन थिएटर में आपको वो फील नहीं होगा because you are busy cheering at that moment. तो वही चीज़ है। और ये इस मूवी में बहुत सारे सीन्स पे है, जवान मूवी में बहुत अच्छे से यूज़ हुआ है। तो क्लैप ट्रैप के साथ ही आता है सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीफ, और सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीफ के बारे में मैंने इससे पहले वाले सीन ब्रेकडाउन में मैंने बात किया था। तो देखिए अभी suspension of disbelief is that कि ये जो सारे एलिमेंट्स हैं इन अ मसाला मूवी कि एक्टर्स का acting, VFX, CGI, story telling, screen play, action, music, ये सब कुछ मिला के ना आपको एक ऐसा सिनेरियो दिखाते हैं जो इम्पॉसिबल है, but somehow you believe and you cheer as well. जैसे कि यहाँ पे वो काली जो ग्रेनेड गन से ग्रेनेड मारता है, और यहाँ पे S R K just stops the grenade with his left left hand, वो भी पापा एस आर के। अगर आपने मिथ मिथ बस्टर का कोई भी एपिसोड देखा है then you know कि ग्रेनेड का जो इम्पैक्ट होता है वो कितना ज़बरदस्त होता है, एक हाथ से उसको रोकना is like simply impossible. And but look at the design of the scene कि ब्लास्ट होता है, हमें शॉक वेव दिखता है, and both of them just pushed little backwards एकदम स्टाइल में, और the music kicking in in the background. So these are all the recipes जो हम लोग को वो बोलते हैं ना गूज बम्प्स, वो वाला जो फीलिंग होता है, this is what it is, and it's it's an art, it's an absolute art. And then all hell breaks loose, मतलब this is the proper proper climax action scene. और यहाँ पे ऑब्वियसली वीएफएक्स बहुत अच्छा हुआ है। और अगर आप जवान के Instagram पेज में जाओगे या फिर बहुत सारे पेजेस ने इन इस सीन के बिहाइंड द सीन्स के कुछ कुछ फुटेजेस रिलीज किए थे, तो ये जो पापा एस आर के हैं basically that was stunt man, और जो यंग एस आर के है that was most in most of the scene that was S R K. तो यहाँ पे ये बेटे एस आर मतलब पापा एस आर के का चेहरा थोड़ा थोड़ा रिप्लेस हुआ है, लेकिन ऑब्वियसली जो एक्सटेंसिव एक्शन सीन्स है जैसे कि ये वाला, यहाँ पे एस आर के का फेस रिप्लेस हुआ है, क्योंकि ऑब्वियसली डबल रोल है, एक्सटेंसिव एक्शन है, तो यहाँ पे पूरा एक्शन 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 शुरू होता है। एंड जो मनी शॉट है, मतलब इस चीज़ का जो मनी शॉट आता है वो आता है जब बाप बेटा मिलके काली को पीटता है, वो जो सीन है that is like money shot. आप देखोगे, क्योंकि मुझे याद है कि मेरा जो दोस्त है आसाम में, उसने देखा था, वो देखने के बाद ना वो मुझे कॉल करके बोलता है अरे देखा तुमने, मतलब वो दोनों मिलके एक जन को मारते हैं। तो it's like that, it was like discussion का पॉइंट उस उस टाइम पे। बट एनीवे जैसे ही वो लोग काली को डिफीट करते हैं आ, वहीं पे ये सीन खत्म होता है। उसके बाद कुछ होता है but which is not important for this sequence specially. And ये जो सीन है, मतलब स्पेशली इस सीन का जो ये डायलॉग,
बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर।
And I am sure कि ये जो डायलॉग है ना, ये एक पॉइंट पे जाके लेजेंडरी हो जाएगा। Already it's a legendary dialogue, क्योंकि this reflects our India's biggest superstars personal and professional life. मतलब ये एक बहुत ही मेटा डायलॉग है, बहुत सारे लेयर्स में है ये डायलॉग, तो ये तो आइकॉनिक है ही। तो आप लोग बताइए कि आप लोग को ये सीन कैसा लगा, आप लोग को ये सीन ब्रेकडाउन कैसा लगा, ये मूवी कैसी लगी आप लोगों को। मैंने चार डिविजन्स में जवान मूवी का सीन ब्रेकडाउन किया है। कभी आराम से वो ट्रेन वाले सीन का ब्रेकडाउन करेंगे क्योंकि उसमें बहुत सारे लेयर्स है, फ्लैशबैक्स है, दिस एंड दैट, तो कभी बाद में उस सीन को ब्रेकडाउन करेंगे। बट फिलहाल के लिए this is the end of Jawan scene breakdowns. इसके बाद शायद मैं कोई नॉर्मल uh, मतलब जो वी एफ एक्स ब्रेकडाउन होता है अपने ट्रेलर का, टीजर का, फिर कोई ग्राफिक डिजाइन ब्रेकडाउन करूंगा। Then will continue Krrish three के सीन ब्रेकडाउन्स। आई होप आपको ये वीडियो देख के अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा then hit the like button, don't forget to subscribe. This was Shamim, you watching KibaKibi, see you in the next video.